नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पत्तागोभी मटर की सब्जी। पत्तागोभी एक ऐसी सब्जी है जिसे हम चाइनीज़ में इस्तेमाल करते तो पसंद आती है, पर इसकी अगर हम सब्जी बनाते तो नहीं अच्छी लगती। पर ये आप मटर के साथ बनाइए, रोटी के साथ बहुत बढ़िया लगेगी। उसके लिए 500 ग्राम पत्तागोभी को मैंने अच्छे से पानी से वॉश करके ऊपर से दो ते, दो से तीन पत्ते निकाल कर इसे मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। गैस को ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है, एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही गर्म हो जाए तो आधी चम्मच राई डालेंगे, चुटकी भर हींग और न चार से पाँच लहसुन की कलियों को छीलकर बारीक काट कर पाँच से छः कड़ी पत्ते, दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्ची। इन सभी चीज़ों को हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक भूनें। फिर इसके अंदर दो बारीक कटे हुए प्याज डाल दें और इसे भी आपको अच्छे से भूनना है। अब प्याज को ज़्यादा लाल होने तक मत भूनना, बस हल्का सा इसका कच्चापन दूर हो जाए या हल्का सा गुलाबी हो जाए तब तक ही। उसके बाद इसके अंदर आपको ये पट कटी हुई पत्तागोभी डाल देनी है। साथ ही साथ एक कप ताज़े ताज़े मटर और दो कटे हुए टमाटर और थोड़े से धनिया के पत्ते। बहुत ही सब्जी आसान है बनाना और खाने में भी बहुत ज़बरदस्त लगती है। एक बार अच्छे से सभी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार डालकर इसे और अच्छे से इस तरह से मिला लेना है। देखिए इस तरह से मिलाने के बाद अब इसे आपको ढक कर पकाना है लगभग पाँच से छः मिनट के लिए। तो बस इस तरह से ढककर पका लीजिए। और हाँ, इसे पाँच से छः मिनट के लिए तो पकाना ही है, पर बीच-बीच में चेक भी करते रहना और इस तरह से मिलाते भी रहना है। लगभग दो से तीन मिनट हो गए थे तो मैंने ढक्कन को हटाकर मिला लिया और इसे फिर से ढककर हमें पकाना है। तो टोटल इसी तरह से पाँच से छः मिनट के लिए पकाएँगे ना तो कुछ इस तरह से पत्तागोभी हो जाएगी। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बाकी बचे हुए मसाले, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। बस अच्छे से इस तरह से मिलाते हुए लगभग ऐसे आपको अभी दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही पकाना है। तो बस अच्छे से मिलाते जाए और इसे पकाते जाएँ। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया सी पत्तागोभी मटर की सब्जी बनकर तैयार है। इसे आप चाहें तो रोटी के साथ ले सकते हैं, पराठे के साथ, यानी कि नमक वाले पराठे के साथ, या फिर चावल या फिर खिचड़ी के साथ ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और Tasty sabji है, तो इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.